जो किया है उसको तो सर ऐसा सज़ा मिले कि उसको समझ में आए कि हम क्या गलती किए हैं। और एक इम्पोर्टेंट बात सर कि पुलिस का बयान है कि जब उसको हम लोग पकड़ा है, हमें को जब हम धोरीची, वो जब उसको पकड़ के जब निकाला है तो उसके मुंह से गंध आ रहा था, वो नशा किया हुआ था सर, ड्रग्स लिया हुआ था या शराब पिया था, जो भी हो, फिलहाल वो ड्रग्स लिया हुआ था, नशा किया हुआ था। उसका बयान भी आज का है कि रात भर हम लोग ड्रिंक किए हैं, उसके बाद से सुबह हम लोग अपना घर जा रहे थे। तो वहाँ से जब वो उसको पकड़ा गया सर, निकाला गया, तो वो दोनों लड़का सर, उसके चेहरे में हंसी, उसके चेहरे में सर बहुत हंसी, जैसे वो कुछ किया ही नहीं है, ऐसा हंस रहा था दोनों अरेस्ट के बाद में कि लग रहा कि वो वो कुछ किया नहीं है, वो छोटा सा क्राइम किया है, लेकिन यहाँ एक बंदे का जान चला गया सर। मेरा बोलने में सर उसको ऐसा इबरत हो, ऐसा सजा दिलाए सर, ताकि उसके देख करके दूसरे को भी सजा समझ में आए।
कल सुबह हमने आपको खबर दिखाई थी कि किस तरह से रेड रोड में फोर्ट विलियम के पास एक दर्दनाक सड़क हादसा हुआ था, जब कुछ रईसजादों ने मर्सिडीज कार से स्कूटी पर जा रहे तीन लड़कों को बुरी तरह टक्कर मार दिया था और इस हादसे में फैज़ान अंसारी नाम के एक लड़के की जान चले गई थी। फिलहाल हम लोग हैं कलकत्ता के मटिया बुरुज इलाके में, मटिया बुरुज इलाके में और मटिया बुरुज के ये जो है J forty one Fatehpur village road का इलाका और ये फैज़ान का घर है। हम दिखाना चाह रहे हैं घर में क्या क्या सूरत हाल है और घर में घर उस फैज़ान के जो गार्जियन के वालिद और वालदा किस हाल में घर में किस तरह से आ, घर का जो सूरत हाल है आपको हम दिखाने की हम कोशिश करेंगे। सबसे पहले उनके वालिद से हम हम बात करेंगे कि कल किस तरह से इनको हादसा का पता इनको हादसा का पता चला और क्या हालात है, क्या नाम है?
सर मेरा नाम है मोहम्मद इमरोज़।
आपको कब मालूम हुआ कि इस, इस तरह हादसा हुआ?
यही करीब सात से साढ़े सात बज रहा था, हम सोए हुए थे, संडे का दिन था, तुम सोए हुए थे। तो मेरे बड़े भाई आए, मेरे बड़े भाई आकर के आवाज़ देने लगे कि फैजान कहाँ, फैजान? अब्बा मेरा जागे हुए थे, अब्बा मेरा बैठे हुए थे यहाँ पे। तो जैसे आवाज़ दिए कि फैजान कहाँ, तो मेरा नींद टूट गया, हम नींद से जाग गए। जागने के बाद में हम उठ के आए इस घर में, मेरे बड़े भाई यहीं खड़े थे। तो हम बोला क्या क्या बात है? बोले फैजान कहाँ है? हम बोला क्या बात है बोलिए ना। तो बोले फैजान कहीं गया है, खेलने वेलने गया है? हम बोला हाँ, वो तो कल हमको रात को बोला था कि आज हम लोग का मैच है डैडी, हम जाएंगे थोड़ा खेलने। हम बोला ठीक है जाना, अच्छा से जाना। बोला देख तीन लड़का का एक्सीडेंट हो गया है खिदिरपुर मजार का आगे में। अब सुन के तो मेरा तो धड़कने लगा कलेजा, उसको हम चिल्लाने लगा या अल्लाह। बोला कैसे हुआ? बोले हमको पता नहीं, थाना से फ़ोन आया, थाना से फ़ोन आया है, राज है, फैजान है और एक लड़का और है।
तो हम बोला तो हम बोले कि अभी हमको बोला है ऑफिसर कि आप अभी मोहम्मद इमरोज़ जो है उसको फ़ौरन आधार कार्ड लेके भेजिए। हम बोला सिर्फ मैं हमको बोला है, सिर्फ मेरे को बोला लेकर के आने, और आप लोग को नहीं बोला आधार कार्ड लाने। बोला नहीं बाबू, जैसा बस आधार जब बोला तो हम तो समझ गए, इसलिए कि हम लोग तो इतना एक और डेड बॉडी इस तरह लाए हम लोग कि डेड बॉडी जब होता आधार मंगवाता है। हम यहीं पे रोने लगे। हम रोने के बाद में मेरे बड़ा भाई बोला कि बेफिक्र रहो, हम जा रहे हैं। हम बोला नहीं हम जा रहे हैं। हम बोले ठीक है तो आओ, हम निकल रहे हैं। हम अपनी वाइफ के लिए सर फिर यहाँ से हम गए, तब वहाँ जा कर के देखा तो सारे लोग वहाँ थे जमा। नहीं सॉरी, फिर वहाँ से सर हम अपने भाई से नंबर लेने के बाद में हम मीडिया से बात किए। हम उसको थाना ऑफिसर को फ़ोन लगाया, ऑफिसर उठाया, बोला আপনি কে? আমরা স্যার আমি ফাইজানের বাবা বলছি। আপনার নামটা কি? नाम का मीनिंग पूछा, स्पेलिंग पूरा हम बताएं, फिर फैजान का बताया, एड्रेस बताया, सब पूछ पूछने के बाद में बोला कि हाँ यहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है, আপনার ছেলে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, আমরা নিয়ে চলে এসেছি পিজিতে, আপনি তাড়াতাড়ি ওর আধার কার্ডটা নিয়ে আসুন। फिर हम पूछे कि सर আমার ছেলের কন্ডিশনটা কীরকম আছে, কোনো বড় মানে বড় তো ইয়ে নেই। বলে আমরা বলতে পারবো না, ও ভেতরে নিয়ে গেছে, डॉक्टर যা যা বলবে তাই তা আপনা আপনি শুনতে হবে না, আপনি তাড়াতাড়ি চলে আসুন। हम यहाँ से गए सर, टैक्सी धर करके हम पीजी पहुँचे, तो वहाँ मेरे और भी लड़का लोग सब वहाँ पे था सब, इनका भी भाई इंजर्ड हुआ था, तो ये भी थे वहाँ पर ही। तो हम जा करके देखा अपना दोस्त लोग मेरा खड़े, तो हम पूछा उससे, तो लोग चेहरे बता दिया सर कि मेरा लड़का, तो हम खुद उन लोगों को बोले कि लड़का नहीं है ना, मेरा बच्चा नहीं बचा ना, बोला जाओ इमरोज भाई जाओ अंदर जाओ बुला रहा। गया ऑफिसर से सर बात करने के बाद में एक ऑफिसर मुझे लेके गया अंदर, जाकर देखते हैं सर कि मेरा बच्चा एक बेड में ऐसे खुला बदन, गंजी ऊपर यहाँ तक उठा हुआ है, पड़ा हुआ है, चेहरे पे खून था सर, और ये बॉडी में सिर्फ यहाँ से यहाँ तक ब्लड था, बाकी पूरा बॉडी ओके था, एक ज़रा चोट कहीं का दाग निशान नहीं था, सिर्फ उसका ब्रेन में चोट आया था, सर पे चोट आया था। पहन के था कि नहीं था, लेकिन हमको लगता कि हेलमेट शायद नहीं, इसलिए कि वहाँ पे तो हेलमेट मिला नहीं। अब हेलमेट अगर पहन के वो गिरा होगा, फेंकाया होगा कहीं, तो हमको पता नहीं सर, उसके बारे में हमको जानकारी नहीं है, ठीक है। लेकिन ऐसे सर इन लोग तो हेलमेट पहन के ही बाइक चलाता था, हो सकता है गिरने के बाद शायद वो तो उड़ के फेंकाया। जो ऑफिसर हमको बयान दिया, जो ड्यूटी ऑफिसर, तो बोला আমি তো দাঁড়িয়েছিলাম, বলে এত জোর মেরেছে কি মানে ছেলেটা কমস কম দশ ফুট উঠো मतलब ऊँचो उड़े তারপরে পড়েছে। हो सकता है सर हेलमेट पहना होगा, हेलमेट में, इसलिए कि हम तो स्पॉट में थे ही नहीं सर। और उस सब रूट में जाता तो लड़का लोग हेलमेट ले ही के जाता जितना खेलने वाला लड़का लोग, तो मेरे ख्याल से हेलमेट होगा सर, लेकिन मुझे इसके बारे में श्योर नहीं है, इसलिए कि वहाँ से सिर्फ हम लोग जा कर देखा सर तो बाइक वाइक सब टूटा हुआ था सर, हेलमेट तो उसको हम वहाँ पर ही देखा नहीं, लेकिन हम लोग पुलिस ड्राइव मेरा लड़का कर रहा था, फैजान कर रहा था सर।
ड्राइव कौन कर? क्या वो लोग हर संडे को जाते थे?
हाँ सर, इसी तरह हर संडे को इन लोग विक्टोरिया खेलने जाता है, इसलिए सर हफ्ता भर पढ़ता। मेरा लड़का स्टूडेंट्स है सर, हरिमोहन घोष कॉलेज का स्टूडेंट्स है, बीए लास्ट ईयर था उसका सर ये।
उसका लास्ट ईयर का एग्ज़ाम था ये बीए का। तो संडे को छुट्टी आज के बाद पार्ट टाइम में सर कंप्यूटर करता था, ट्यूशन पढ़ता था, मतलब स्टूडेंट्स था वो।
घर का जो अर्निंग मेंबर आप ही है,
यस सर।
क्या काम करते
हम सर ठेकेदारी का काम करते हैं सर, हम कॉन्ट्रैक्ट में काम करते हैं गार्डन शिप बिल्डिंग में। गार्डन शिप बिल्डर है सर, जहाँ जहाज़ बनता है बस जी आर सी में उसी में हम ठेकेदारी में काम करते हैं सर।
हैं? इस हादसे में जो दो लोगों को पुलिस ने अरेस्ट किया है, उनको चौदह दिन का पुलिस ने आ, उनको पुलिस रिमांड पे भेजा गया है। क्या आप लोग चाहते
सर हम यही चाहते हैं सर कि जो हादसा मेरे साथ हुआ सर, आप मीडिया है सर, आपसे बड़ा ताकत किसी का नहीं है, मीडिया से बड़ा ताकत किसी का नहीं, और गरीब का मीडिया ही है सर। अगर आपके माध्यम से बस सर इतने ही बोलना चाहिए सर, आप कोऑपरेट कीजिए सर। इसलिए मीडिया को तो हम कल सर पचास मीडिया को हम न्यूज़ दिए, कोई मीडिया ऐसा नहीं हुआ कि हाँ जो हमको थाना बोला बस वही रिजल्ट आया। कल हम लोग थाना में गए, थाना यही बात बोला मुझे कि अभी इसको हम कोर्ट में पेश करेंगे, इसको हम रिमांड में लेंगे, तो वही हुआ सर, उससे आगे कोई बात नहीं हुआ। तो मेरा बोलने मतलब सर, अगर आप लोग मीडिया कोऑपरेट कर रहे हैं, अगर पब्लिक के लिए है सर, तो ऐसा कीजिए कि फिर ऐसा हादसा ना हो सर। जो किया उसको तो सर ऐसा सज़ा मिले कि उसको समझ में आए कि हम क्या गलती किए हैं। और एक इम्पोर्टेंट बात सर कि पुलिस का बयान है कि जब उसको हम लोग पकड़ा है, हमें ओके जब धोरीची, वो जब उसको पकड़ के जब निकाला है तो उसके मुंह से गंध आ रहा था, वो नशा किया हुआ था सर, ड्रग्स लिया हुआ था या शराब पिया था, जो भी हो, फिलहाल वो ड्रग्स किया हुआ था, नशा किया हुआ था। उसका बयान भी आज का है कि रात भर हम लोग ड्रिंक किए हैं, उसके बाद से सुबह हम लोग अपना घर जा रहे थे। तो वहाँ से जब वो उसको पकड़ा गया सर, निकाला गया, तो वो दोनों लड़का सर, उसके चेहरे में हंसी, उसके चेहरे में सर बहुत हंसी, जैसे वो कुछ किया ही नहीं है, ऐसा हंस रहा था दोनों अरेस्ट के बाद में कि लग रहा कि वो वो कुछ किया नहीं है, वो, वो छोटा सा क्राइम किया है, लेकिन यहाँ एक बंदे का जान चला गया सर। मेरा बोलने में सर उसको ऐसा इबरत हो, ऐसा सज़ा दिलाए सर, ताकि उसके देख करके दूसरे को भी सजा समझ में आए। हम लोग सर मिडिल क्लास का आदमी, हम लोग सर अपने बच्चे को बहुत, आप मेरा घर का हालात देख सकते हैं सर, ये सब किराए का घर है सर। हम लोग हम लोग सर किराए का घर आप ले सकते हैं सर, आप घर का ले सकते हैं। किस तरह पोजीशन है देखिए सर, पूरा दरवाज़ा टूटा हुआ है देखिए, दरवाज़ा लगाने का पैसा नहीं है सर, ये देखिए, देखिए दरवाज़ा लगाने का पैसा नहीं है, पूरा टाली गिरा हुआ सर। ये घर को कितना मुश्किल से अभी हम उसको खड़ा, ये भी गिर गया था, पूरा बैठ गया था, लेकिन इसको हम फिर अपने से कर्ज कर्ज करके इधर उधर करके सर ये घर ये घर हम बनाने नहीं सकते, इसलिए मेरा उतना इनकम नहीं है सर, मेरा मंथली उतना इनकम नहीं है। मेरा सर चार चार लोग हैं, मेरे अब्बा हैं, मेरी वाइफ है, हम है, मेरा बच्चा। बहुत मुश्किल से बहुत, हाँ सर एक ही बेटा था सर।
हैं? एक ही बेटा।
हम चाहते थे सर कि वो बड़ा होकर के देश का सेवा करे, उसका चाहत भी था सर, उसे उसके पूजा सर बोलता, वो बोलता कि डैडी हम पढ़ लेंगे अच्छा से, हम ना हम नेवी में चला जाएंगे। तो देश का जो सेवा करने के लिए एक बंदा इस तरह तैयार होता है और इस तरह उसको ख़त्म कर दिया था सर, तो देश कैसे आगे बढ़ेगा, यहाँ का भविष्य, यहाँ का फ्यूचर कैसे ऊंचा उठेगा। तो सर मेरा बोलने ऐसा कीजिए सर कि उस बंदे को बेल नहीं हो सर, उसको ज़्यादा से ज़्यादा उसको कड़ा से कड़ा सज़ा मिले, ताकि ये चीज़ से दूसरे को भी रत मिले। जो आज मेरा घर उजड़ा सर, दूसरे का घर ना उजड़े, बस मैं ये बोलना चाहता हूँ सर।
तो आपने देखा फैज़ान के वालिद साहब ने अपने जो बातें रखी, यकीनन एक 19 साल का नौजवान जो कि एक कॉलेज का स्टूडेंट है, थर्ड ईयर का स्टूडेंट था, 18 साल का है और यकीनन उसके कई उसके कई ख्वाब थे, सपने थे, लेकिन ख्वाब पूरा होने से पहले ही फैज़ान इस दुनिया में नहीं रहा। उसकी वालदा यहाँ पर है, आप थोड़ा करीब आ जाए। क्या उसका ख्वाब क्या था फैज़ान, क्या आपसे तो माँ से बहुत ज़्यादा लगाव था, तो क्या वो करना चाह रहा था?
देखिए हम तो कुछ बोल नहीं पाएंगे, मगर वो मेरा बच्चा था, मेरा जान का टुकड़ा था वो, मेरा एक ही बच्चा था अठारह साल का, वो कॉलेज स्टूडेंट था और वो हम लोगों का जान था। अब हम लोग कैसे रहेंगे बोलिए, हम लोग कैसे रहेंगे और हम कुछ बोल नहीं सक रहे।
क्या जो लोग अरेस्ट हुए हैं, जो लोग जिनके कारण ये हादसा हुआ, क्या क्या चाहती है उनको, क्या हो?
जी। जो अरेस्ट हुए हैं उन लोग तो देखिए ड्रग्स लेके चला रहे थे गाड़ी।
नशे की हालत में बताया जा रहा है।
हाँ, नशे के हालत में गाड़ी चला रहे हैं और उन लोग तो मर किसी का घर उजाड़ दिए हैं। बोलिए मेरा बच्चा तो वापस नहीं आएगा, एक ही बच्चा था हम लोगों का।
देख सकते हैं फैज़ान की वालदा बात करने की हालत में नहीं। हम उनके वालिद से एक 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 सवाल और करेंगे, क्या आपको लगता है कि जब फैज़ान को गाड़ी में जब टक्कर लगा, अगर जो लोग गाड़ी में थे, ड्राइव कर रहे थे, वो लोग अगर फैज़ान को और बाकी बच्चों को उठा करके अगर हॉस्पिटल पहुंचाते तो शायद कुछ अच्छा मतलब बेहतर होता?
सर मेरे ख्याल से हो सकता था सर, लेकिन वो लोग तो जैसे जानवर को जैसे आदमी धक्का मार कर चला जाता, बस उसी वही किया सर। टक्कर मार के आगे बढ़ा, वो तो ऑफिसर था जो वायरलेस किया तो आगे स्टेशन में आगे जाकर के स्टॉपेज में उसको रोका गया सर। उसको सर जब निकाला गया तो ऐसा हंस रहा था सर। और सर सबसे बड़ी बात सर कि जिस रूट से वो आ रहा था सर, हाँ, मेरा बच्चे का गाड़ी का स्पीड था तीस से चालीस था सर, और जो रूट से वो आ रहा था वो रूट में लिखा हुआ है सर कि फिफ्टी से ज़्यादा स्पीड नहीं है, वहाँ एक सौ दस का स्पीड दिखाया गया सर। आप लोगों को भी ये पता पता होगा। तो इस तरह का सर ये तो गलत, ऊपर से नशा के हालत में तो उसको क्या सज़ा मिले उसको सर कम से कम तीन से सात साल का सज़ा मिले ताकि उसको समझ में आए सर। मेरा गवर्नमेंट से बस में डिमांड है सर, मेरा बच्चा चला गया सर, बस उसका फ्यूचर के लिए उसके लिए बस सर कुछ ऐसा हो जाए सर कि हम लोग बाप सर, हम लोग तो कोई नौकरी नहीं है, हम लोग के पास कुछ नहीं है सर।
बस सरकार से यही चाहेंगे सर कि कुछ हेल्प हो जाए। बाकी सर आप लोग जैसा
चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी आपके यहाँ जो एमएलए है फिरहाद हकीम साहब, उनसे आप कुछ अपील करेंगे?
यही अपील करेंगे सर कि जिस तरह का क्राइम हो रहा है सर, इस क्राइम को जल्द से जल्द रोका जाए। आया दिन सर एक ना एक लड़का चला जाता है, हमेशा सर बाइक वाले को दोष दिया जाता है, लेकिन बाइक वाले का दोष हमेशा नहीं रहता है सर। अब तो हम तो एक साइड से जा रहे हैं सर, अगर दूसरा साइड है, हम फरहाद हकीम साहब से यही गुजारिश करेंगे कि इतना बड़ा बड़ा क्राइम हो रहा है सर, इसको जल्द से जल्द रोका जाए, वरना सर यहाँ का फ्यूचर, जो लड़का सपना लेकर जो पढ़ रहा है, जो इतना मेहनत से आगे बढ़ रहा है सर, वो रास्ता में ही दम तोड़ दे रहा है सर। इसलिए कोशिश कीजिए सर आप लोग, एक मेरा बच्चा जो कि एक गवर्नमेंट का, एक सरकार का, एक गवर्नमेंट का, एक हिंदुस्तान का नाम ऊंचा करना मांग रहा है, एक एक ऑफिसर बनना मांग रहा है सर, एक नेवी का ऑफिसर बनना मांग रहा है, एक इस देश का सेवा के लिए ये एक फोर्स का काम करने है, लेकिन उसको ख़त्म कर दिया जाए तो कैसे देश आगे बढ़ेगा, कैसे देश उन्नति होगा सर। प्लीज़ सर आप उसके लिए सर ऐसा कीजिए सर कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा उसको कड़ी से कड़ी उसका बेल ना हो सर। वो बड़ा आदमी है सर, वो बड़ा आदमी कर सकता है, हम लोग गरीब है सर।
पहले तो हम लोग पीजी गए जब लेकर लेकर के यहाँ से जब वहाँ पे वो एडमिट करवाने के लिए लेकर के गया तो वहाँ पे तो वहाँ बेड खाली नहीं था, बेड नहीं देने मांग रहा।
या
तो हम लोग यहाँ से, हम लोग यहाँ का कोई आदमी वहाँ से यहाँ हमारे ward number one one thirty four councillor को शम्स इकबाल को वहाँ से कॉल किया गया। वो हम लोग के लिए अपना आदमी को वहाँ भेजे। वो अपना आदमी को जब वहाँ भेजे तो उनका बोलने में हम लोग का वहाँ पे कुछ सोर्स लगा, वहाँ से तब हम लोग को जाके वहाँ बेड मिला। अनिल भाई का हम लोग शुक्रिया अदा करेंगे जो हम लोग के लिए इतना हेल्प किए।
बहुत बहुत अनिल भाई सर हम लोग के लिए, अनिल भाई का सर, अनिल भाई सर सारे लोग वहाँ आए सर, पूरा हॉस्पिटल
अनिल भाई की वजह से हम लोग को वहाँ कल बेड मिला।
मुसीबत की इस घड़ी में वो आपके साथ खड़े थे।
जी जी।
एकदम सर, वो एकदम खड़े थे और हमेशा खड़ा रहते हैं।
अगर वो कल अपना आदमी लोग को वहाँ पे हम लोग के पास अगर नहीं भेजते तो वहाँ पे।
134 नंबर वार्ड में जो कुछ भी होता है सर, वो अनिल भाई की ही वजह से होता है। अनिल भाई सर ऐसे हम काउंसिलर, हम लोग इससे आगे भी काउंसिलर देखे लिए अनिल भाई वाकई काउंसिलर है सर, जो फ़ौरन स्पॉट में भेज देते हैं।
कोर्ट में जो बहस हुआ जिसमें गवर्नमेंट के लॉयर ने ये कहा कि इनको अगर बेल मिलता है तो ये लोग बहुत रसूखदार हैं, जिन लोगों ने जिनके हाथ से हादसा हुआ। क्या लगता है अगर ऐसे लोगों को अगर बेल मिल गया तो एविडेंस के साथ टेम्पर हो सकता
हाँ सर, हो सकता है सर, ये हो सकता है, इसलिए कि रसूखदार हैं सर उन लोग, और उन लोग का ये पेशा है सर, ये एक पहली बार नहीं होगा सर, आज पकड़ा गया तो पकड़ा गया, वरना कितना केस ऐसा होगा सर, मारा चले गया टक्कर मार करके। अगर ऑफिसर नहीं रहता तो वो भी एक ये भी केस पेंडिंग हो जाता सर, कौन मारा कौन मारा पता नहीं चलता। प्लीज़ सर बस हम चाहेंगे कि सर कोऑपरेट कीजिए सर, आप मीडिया आए हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सर, अब हमारा कोऑपरेट कीजिए सर।
है? देखा फैज़ान के घर का नज़ारा, घर में एक मातम सा पसरा हुआ है, सभी लोग उदास है, सबके चेहरों पे मायूसी है, आंसू है। एक 18 साल का लड़का जो कि कॉलेज का स्टूडेंट, जिसके कई ख्वाब थे, कई सपने थे, देश का सेवा करना चाह रहा था और ये घर का हालत है। आप देख सकते हैं कि घर में घर में कम कमाने वाला एक और बाकी इनका एक जवान बेटा, यकीनन एक जवान लड़के के जाने से जो हालत होती है। और साथ ही साथ ये गवर्नमेंट से ये भी अपील कर रहे हैं कि जो भी इस मामले के कसूरवार है, जो culprit है, उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जानी चाहिए, क्योंकि ऐसा ये कहा जा रहा है कि ये लोग जो है नशे की हालत में थे। तो नशे की हालत में गाड़ी ड्राइव करना एक कितना बड़ा क्राइम है, ये तो आप सब समझ सकते हैं।